तो आज हम करने वाले हैं एक बहुती इंट्रेस्टिंग टॉपिक के उपर बात तो सबसे पहले तो आपको बता देता हूं कि इस टॉपिक की नीड क्या पड़ी है तो गाइस एंजिन ओयल एक बहुती इंपोर्टेंट कॉंपोनेंट होता है गाड़ी के एंजिन का जिसके ब शायद कोई भी पार्ट वर्केबल ही नहीं है तो अब एक्चुली क्या है कि आए मैं भी बहुत काफी टाइम से एक रॉयल एंफील्ड डोनर हूं और कुछ चीजह ऐसी थी जो मुझे शायद मजा नहीं आ रहा था तो दैट वोज रीजन की आई सजेस्टेट की हम कुछ न अगल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेर जरूर कीज़ेगा तो आएए शुरू करते हैं सबसे पहली चीज तो बात करते हैं हमकी क्या जरूरत है तो जरूरत सबसे बड़ी यह है कि मैं भी एक रॉयल एंफिल्ड ओनर हूं और काफी टाइम से मैं गाड़ी चला रहा हूं तो जो एक चीज मैंने महसूस की वो यह था कि जब आपकी गाड़ी हीट हो जाती है तो उसके बाद आप देखें उसकी जो साउंड है वो बदल जाती है तो क्योंकि रॉयल एंफिल्ड एक एर कूल गाड़ी है और कूल गाड़ी भी नहीं है जिसकी वजह से एक और चीज है कि जो ऑईल है जो मुझे 15-15 W50 grade का है लेकिन सेमी सिंथेटिक ओल है तो क्या है कि जब यह ओईल ओवर पीरिट ओफ टाइम जब आप गाड़ी चलाते हो जैसे आप 30-40 किलो मेटर चला रहे हो गाड़ी तो गाड़ी जब हीट हो जाती है तो आप देखें टैपिट की नॉइज़े शुरू हो जाती ह जो कि आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए, कितनी भी बार आप सेटिंग करा लीजिए वो चीज़ें नहीं जाती है तो वो क्या drawback है आप आधाये इसके ऊपर बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं लिक्विट गन टं के बारे में तो लिक्विट गन के फोटो आप यह यहां राइट साइड में स्क्रीन पर देख सकते हैं इस समय जो आ रही है यह लिक्विट गन एंजन ओईल रॉयल एंफील्ड का 15W50 है जो की साड़े तीन सो सीसी गाड़ियों में रॉयल एंफील्ड रेकमेंड करता है तो अब इस ओईल की खासियत क्या है देखें गाईज अगर आप यह 15W50 लिक्विट गन ओईल डला रहे हैं अपनी गाड़ी में इस डेफिनेटली और रेकमेंडेट ग्रेट जो की आप यूज कर र प्राइजस तो प्राइजस को बहुत जादा कॉस्ट एफेक्टिव रखने की वजह से यह ऑईल बनाया तो गया है लेकिन यह ऑईल उतना जादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको नहीं दे पाएगा जो की आपको एक आफ्टर मार्केट ऑईल दे सकता है यहां पर मैं सिर्फ उसके बारे में बात करता हूं तो गाइस अगर आप सेमी सिंथेटिक वाइल नहीं तो क्या डलाना चाहिए तो गाइस बेरा सजेक्शन आप सबको यह होगा क्योंकि यह एक साड़े तीन सो सीसी का इंजन है तकरीवन 6600 से 7000 पर मिनिट तक का इसका जो मैक्सिमाम र होती है कि यह होने के बाद भी इसकी जो विसकोसिटी है इसमें कोई चेंज नहीं आता है या फिर आप यू कहें कि जो मिनरल ओयल होता है वो जब जादा गरम हो जाता है तो उसकी लूब्रिकेशन क्वालिटी मैं आप बहुत जादा टेकनिकल टर्म यहां पर इसलिए यू सबसे पहले हम बात करते हैं बैनिफिट्स की सबसे पहले मैं आपको वह आईल निखा देता हूं जो मैं डलवाऊंगा और जो मैं यूज करने वाला हूँ तो गाइज यह है वो ओईल इस इस मोटूल 300V 15W50 ग्रेड तो अब सबसे पहले बात करते हैं यह 15W50 ग्रेड क्या होता है और यह ग्रेड रॉयल एंफिल्ड क्यों रेकमेंड करता है तो 15W50 जो ग्रेड है वो एक मिडियोकर लेवल का ग्रेड है यानि की आपकी गाड़ी का एंजिन अगर 100 डिग्री सेंटी ग्रेड पे गरम हो जाता है तो 50 इस दा अपर लिमिट यानि की इसकी जो लूब्रिकेशन क्वालिटी है वो कितनी होगी वो अप्तिमम होगी की फिफ्टी ग्रेड का अगर ऑईल है तो 100 डिग्री पे हीट होने के बाद भी रॉयल एंफील्ड कहता है कि उसकी लूब्रिकेशन क्वालिटी होनी चाहिए एक्स तो यह वो ऑईल है जो मैं अपनी गाड़ी में दलवाने वाला हूं इस सर्विस में तो अब दूसरी बात करते हैं कि अगर आप इससे पहले बात करें तो यह जो 15W है यह क्या है और इसमें ऑईल 10W 50 भी आता है 5W 50 भी आता है तो गाइस देखें मैं रहता हूं नॉर यहां पर जाता है तो इसका मुझे जो benefit मिल जाता है वो यह है कि मैं क्योंकि northern region है यहां पर गर्मी बहुत होती है तो मैं एक ऐसा ओईल ले रहा हूं जो की रॉयल इंफिल्ड के recommended grade में भी है और इसकी performance क्योंकि यह पूरा completely this is a fully synthetic engine oil with ester core technology तो यह ओईल आपकी गाड़ी में definitely tap it sounds कम करेगा, clutch और gear का shifting ratio बहुत smooth कर देगा, आपकी ride quality बहुत अच्छी होगी, vibrations भी definitely कम होगे, तो यह तो हो गए इसके benefits जो यह oil आपको देगा, अब इसके बाद मैं एक बात और करता हूं कि पहली बात करते हैं अब इसकी price की, तो guys देखिए यह oil काफी expensive है, आप में से ह हो सकता है, बहुत सारे subscribers या viewers मुझे यह भी बोलेंगे, कि आप यह एतना expensive oil डलाओगे, तो कैसे चलेगा, तो देखिए sir, आप mineral oil भी डला सकते हैं, आप semi synthetic oil भी डला सकते हैं, सबसे बड़ा जो factor होता है, वो होता है आपका drain interval, तो अभी जो currently जो मैं देखता हूं, royal infield की service booklet तो उसमें जो मुझे दिखाई पड़ता है कि पहली service होती है 500 पे oil change, उसके बाद दूसरी service 5000 पे oil change नहीं होता है, उसके बाद तीसरी service 10,000 पे जिस पे oil change होता है, 5000 पे सिर्फ oil top up होता है, तो guys मैं कहीं न कहीं इस particular service इंटरवल से satisfied नहीं हूं, क्योंकि आप कितना भी engine oil ले लीजिए, 10,000 km, सिर्फ आप अगर उसको run कर रहे हैं, तो आपकी गाड़ी में lubrication definitely provide नहीं कर पाएगा, कितना भी अच्छा हो, I am using, अगर मैं अपनी cars की बात करूं, तो मैं cars में available best engine oils use करता हूं, 0W 30 grade, जो कि सबसे अच्छा grade होता है, car के engines के लिए, क्योंकि car के engines में liquid cooling भी होती है, उसमें भी मैं सबसे high grade quality का synthetic oil use करके भी 5000 km से उपर गाड़ी नहीं चलाता, इसके पीछे मुझे फाइदा क्या मिलता है, कि मेरी गाड़ियां आज भी उतनी ही fresh और उतनी ही new है, जितनी की जब मैं day one पे ले के आया था, क्योंकि मैं oil का lubrication जब बराबर रखू होंगा engine के अंदर तो आपको यहां पे हमेशा जो है एक बहतर performance मिलेगी, आपके parts कम धिसेंगे, अब यह अब आप समझेगा इसको कि मैं यह oil भी डलाने के बाद 5000 पे drain करवाऊंगा, और मैं दुबारा oil fresh डलवाऊंगा, तो उसका benefit मुझे सिर्फ यही मिलेगा, कि मेरे engine की जो life है यह बहुत जादा हो जाती है as compared to the regular oil, अब बात कर लेते हैं इसकी price की, तो guys यह जो bottle मुझे पड़ी है, यह because this is a oil which is made in France, यह आप Amazon पे या flip card पे कहीं भी चले जाएगा, क्योंकि मेरा किसी के साथ कोई affiliation नहीं है, तो मैं buy links देने से मना ही करता हूं, जब आप लोग मुझे request करते हैं, तो मैं Amazon पे search करके आपको वो link दे देता हूं, कि आपकी ease के लिए, लेकिन यह oil तकरीबन 900 रुपए का 1 लीटर पड़ता है, यानि कि अगर classic owner हैं आप तो यह oil आपको पढ़ने वाला है, 3 लीटर आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि 1.5 लीटर आपकी गा compare करें royal infield के साथ, तो with oil आपकी यह service होती है, यह तकरीबन 1200 से 1300 रुपए में हो जाती है, तो the only reason इसको मैं क्यों use करने वाला हूं, because इससे engine बहुत ही जाधा smooth होगा, आपके engine में problems आने की समस्याएं बहुत कम हो जाएंगी, I can assure you guys, मैंने 5 साल अपनी इससे पहले एक और गा model थी, मैंने last year ही dispose की थी, 2020 में, जो भी लेके गया है, मेरे अभी भी touch में है, and he still says कि आद भी गाड़ी नहीं जैसी चलती है, because जब वो लेके जा रहे थे, तो मैंने भी उन्हें यही का था, कि आप please V300 ही डालिएगा, Motul का, this is a fully synthetic oil, double ester core technology के साथ, जो कि आपके acceleration पे, gear ratios पे और vibrations पे काम करता है, तीनों जगे और गाड़ी के parts को, जो है, damage होने से बचाता है, अब बात कर लेते हैं कि हमारी गाड़ी तो warranty में है, तो क्या हम यह oil डला सकते हैं, तो देखिए कि practically speaking, अगर आप great change नहीं कर रहे हैं, तो आप बिलकुल इस oil को डलवा सकते हैं, क्योंकि अगर आप कभी भी service booklet को पढ़िएगा, तो हमेशा वहाँ पे लिखा होता है कि Royal Enfield recommends 15W 50 grade oil liquid gun, वहाँ पे recommends शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, वो recommends शब्द का इस्तेमाल जो है, हमारी जो service center में लोग होते हैं, अकसर यह कहते हैं कि अगर आपने यह oil डला लिया, तो आपक कि दोस्तों practically अगर आप समझ के देखिएगा कि 780 रुपए का Royal Enfield, 5.0L oil देता है और मैं 900 रुपए का 1.0L oil ले रहा हूं, तो मेरे oil की quality से engine कैसे खराब हो सकता है, इस चीज़ को तो आप कहीं भी जा करके challenge कर सकते हैं, अब why this oil, why not 7100 या फिर why not 5100 या वाय नोट कैस्ट्र और कोई oil क्यों नहीं लिया, तो guys, the only reason मैंने ये oil इसलिए select कर रखा है, because मैं एक mixed driver हूं, यानि कि मैं बहुत आराम से भी चलता हूं, बहुत तेज भी कभी कभी जब जरूत पड़ती है, तो मैं 100 प्लस भी चलता हूं, 40 बे भी चलता हूं, तो होता क्या है कि अगर आप किस और brand में जाते हैं, तो वहाँ पे, जैसे motul 7100 की बात करें, तो motul 7100 low rpms पे अच्छा performance नहीं देता, लेकिन उसका performance अच्छा आता है, जब आप high rpm पे ही rev करते हो, अब ये जो oil है, V300 ये इनका सबसे premium oil है, और इसका जो benefit आपको मिल जाता है, वो ये है कि ये जो गाड़ी rev करते time, चाहें आपकी rpm कम हो, आपकी गाड़ी के या जादा हो, आपकी गाड़ी को maximum performance इस oil से मिलेगी, तो इसके उपर एक बार मैं फिर से review जरूर करूंगा, एक बार service हो के आएगी गाड़ी, service पे जाने से पहले, अगले वीडियो में मैं आपको जरूर सुनाऊंगा कि मे आपको अगले वीडियो में दूँगा, और उसके बाद service होने के बाद भी मैं आपको वो comparison वीडियो भी बहुत जल्दी बनाऊंगा, जहां पे आपको दिखेगा कि फरक दोनों engines में कितना है, तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और आपको आपको मिल जाएगा, क्योंकि because I don't believe in any kind of e-commerce things, तो मैं अपने लिए मंगाता हूँ, उसको review करता हूँ और आपको जो best information होती है, वो provide करता हूँ, so with this note, this is me, Nitin and Vivek, signing off from 4 vlogs for the day, मिलेंगे आपसे बहुत जल्दी एक और ने वीडियो में, till then, stay tuned, stay safe, stay secure, good bye. झाल